उत्तर प्रदेश के जन्पत शाह जहां पुर के रामचंद मिशन थाना में पुलिस का एक अलग ही चेहरा देखने को मिला नमस्कार दोस्तों आप दिख रहे हैं केजेन इंडिया नियूज और मैं आपके सथ मानसी अरोडा केजेन इंडिया नियूज में आपका स्वागत करती हूँ उत्तर प्रदेश के जन्पत शाह जहां पुर के रामचंद मिशन थाना में पुलिस का एक अलग ही चेहरा देखने को मिला जिसके चलते शहर भर में पुलिस के इस कारे की खासी सरहाना की जा रही है शहाँ जहाँ पुर जिले से एक खास ऐसा मामला सामने आया है जिसे हम एक अनोखी शादी के रूप में भी याद कर सकते हैं आपको बता दे कि ये शादी किसी भी बहुत बड़े मंडप में या किसी मैरिज लौन में नहीं बलकि पुलिस थाने में बने एक छोटे से मंदिल में हुई आपको ये भी बता दे कि राम चंदर मिशन ठाना शेतर में ठाना खुरदागंज शेतर से कमलेश वरमा, पुतर राम कृष्ण वरमा, निवासी, खिरिया अपनी शादी के लिए बारात 21 मै की रातरी, क्रांति पुतरी, राम अवतार ठाना राम चंदर मिशन शेतर के गाम गुआरी के घर बारात लेकर आय थे. जा रात्री में दोनों पक्षों के बीच में किसी बात को लेकर कहा सुनी और जगड़ा बढ़ गया. जगड़े में वर्पक्ष शादी छोड़ कर बारात लेकर चला गया. दिन भी जाने के बाद दोनों पक्ष थाना रामचंदर मिशन पर आये और बहां मौझूद प्रभारी निरिक्षक संजी कुमार ने दोनों पक्षों की बाद को गंभीता से सुना और उन्हें समझाया और समझा भुजा कर परिचे देखर थाना प्रांगन में ही बने मंदिर दूला दूलन की शादी सju शल संपन कराई हुआ दूला ओर धूलन को थाने से विदा भी किया गया पर भारी निरिक्षक संजी कुमार ने इनकी शादी ही कराई बलकि दोनों परिवारों को आपस में मिला भी दिया देखिए हमारी खास रीपोर्ट अच्छी देने कि नाहिए जो अची कि दो है जो उन्हों तुम सनतर घ्र नाइए प्तार गोटी दिकल दो है इन्हाम येलिकित दौन दो है कि मारेट कि भोटा कि अच्छे मेंगा टेखि गोटा कि अधिकल शेक्षा सेथी और शेह आए हुआ हुआ है। आर्टी मिसन थाना अंतरगात एक परिवाद में विवाद था लड़की का पिता कहीं बाहर रहता था वो यहां आगे लड़की की साजी कर रहा रहा है लड़की के परजनों और लड़के पच्छे में पुछ जगड़े की इस तरही आगी इस ते लड़का पच्छ जबरा के बात में लड़की की पिताने थाना समारी से दिक्रफिया की सार हमारे यहां विवाद कर वाले तयाब में वह रहा जाने के लिए विवाद के विज़ेदें जोनों पच्छों को थाने पर लाके बहुत लिमिटेड लोगों के साथ दिवाद शंपन करा गया इसमें प्रवार पुलिस का एक ही रूप आपने देखा होगा लेकिन पुलिस का ये दूसा रूप भी हमने देखा जिसमें उसे दो पक्षों को जोड़ा और दो रिष्टों को आपस में बान कर रख दिया और पुलिस के इसरान ये कारे के लिए एक साथ दो परिवारों को भी जोड दिया और दो जीवन भी जुड़ गए उसके लिए KGN India News की तरफ से बहुत-बहुत बधाई If still you have not subscribed to our channel then first subscribe it and like the video and press the bell icon so in the future all the next notification will come earlier to you